आप सबको मेरा नमस्ते ये सेशन में हम लोग आपको दो टूटॉल दिखाने वाले हैं एक तो है कांगरू मदर के और दूसरा जो है कांगरू मदर केर की जो बैग आती है तो कैसे आप स्टिच कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया टूटॉल है दोनों ही बढ़िया टूटॉल है जो पहला वाला टूटॉल है केमसी उस पर हम लोग ने सिस्टमाटिकली आपको सिखाया हुआ है कि कौन से बच्चों को आप केमसी ब देना है केमसी देना है अजो जो नॉर्मल बिच्चे है टू पॉण केजई के ऊपर के जो बच्चे है उनको भी आपको डैफिनेकली केमसी देना है और फाइदेए और मुझे असे पाइदेए दिख तुक्युक्पोर्णंट है एक तो इसकिन तो स्किन टूटॉक्यू आप देखेंगे कि जैसे टूटर में हमने बताया हुआ है कि बच्चे का जो वजन है जब ही केम से देते हैं तो ज्यादा बढ़ता है वजन बढ़ेगा लेकिन आपको ये भी दिहान में रखना है कि बच्चे को मा का दूद मिलें अगर बच्चा पंदरा सो ग्राम के उपर ह कि लो बच्चा डीफीनिक्लित्ली अस्थिंपर डिरीक्ली जा सकता है इस टेकनिक बहुत जरूरी है मा को दूषरा कैसे अपना दूद निकालना वह ही अपे टिकनिक से निकालना थैयं प्रेस कांपरेस डिलीज हो आप देखेंगे अगले सेßen मे तो वहह आप दृगे है ल लगा-लग रज तका काय उए यह की माव्पना क सकती है डादी दे सकती है नानी दे सकती है दादा नाना पिताजी सब दे सकते हैं ठीक है तो यह एन देसात्टी तो बै締ेक कि सिफ्ट माह को ही देना है लग बख सुला से और घंटा मॉझा कोई बी है w के थे सकता है टीक है तो ये दोनों टोटोल देखे और सब लोगो को ये टोटोल आप फॉरवरड कीज़े सब को सबको ध्यान में होना चाहिए क्या जाहिए कि के लिओ इन चीज क्या है और कैसे कैम सी बैक बंनानी है वो भी आपको सब को बताना है कि बहुत सस्ते में ये KMC बैग हो सकती है वो केमसी बैग में हम लोग ने टोपी कैसे टोपी के साथ ये KMC बैग है हमारे कलीक है डॉक्टर रोमेश खुराना उन्होंने ये हम लोग को मैंने जब भी देखा उनका बैग मुझे बहुत अच्छा लगा तो हम लों ने उनको इन्वाइट किया और हम लोग को ये टुटॉल उनके जो टीम है उनके द्वारा हम लोग को ये टुटॉल मिला हुआ है इस टुटॉरियल में हम सीखेंगे कि कंगारू मदर केर क्या है उसके अलग-अलग भाग और महत्व और कंगारू मदर केर का पूरा तरीका। चलिए पहले शुरू करते हैं कंगारू मदर केर की जानकारी के बारे में। जैसा की नाम सुझाब देता है, इसमें शिशु को मा के नंगे शरीर के साथ रखा जाता है, और इसे KMC के नाम से भी जाना जाता है. याद रखें की KMC शिशु के जनम के तुरंत बाद करना चाहिए, ये खासकर उन कम वजन के शिशु के लिए सुझाया जाता है, जिनका वजन जनम के दौरान धाई किलो से कम हो, और जिनको लगातार निगरानी की जरूरत ना हो, पर ये आम तंदुरुस शिशु के लिए भी किया जा सकता है, के एम सी के दो भाग हैं, शिशु को लगातार लंबे समय तक मा के नंगे शरीर के साथ रखा जाना, और सिरफ स्तन पान कराना, चलिए के एम सी के भागों के बारे में विस्तार में देखते हैं, पहला है मा के नंगे शरीर के साथ रखा जाना, जिससे रिफ्लेक्स बहतर होता है और जिस वजय से मा का दूद जादा बनता है। लेटडाउन रिफ्लेक्स इसी श्रिंकला के एक अन्य टुटॉरियल में बताया गया है। दूसरा भाग है स्तन पान कराना। याद रखें की पहले छे महिने तक शिशु को सिरफ मा का दूधी पिलाना चाहिए। अगला हम बात करेंगे कंगारू मदर केर के महतु की। KMC में लंबे समय तक मा के शरीर के साथ रखे जाने से शिशु के शरीर का सही तापमान बना रहता है। और शिशु को भी सुरक्षित महसूस होता है। KMC से कम होते हैं। इंफेक्शन की संभावना, शिशु का सांस रुकना, जिसे अप्निया कहते हैं, अप्निया में शिशु का सांस लंबे समय तक रुक जाता है। इसके अलावा, KMC की वज़े से स्तन्पान कई दफ़े बार-बार कराया जाता है। और इससे मा और शिशु का बंधन भी मजबूत होता है। KMC से शिशु की मदद होती हैं वजन के बढ़ने में बाकी पारंपरिक तरीकों के मुकाबले। जैसे की शिशु को गरम रखने वाली पेटी में रखना, जिससे मा और शिशु दोनों को तनाव होता है। KMC से मा की संतुष्टी और आत्मविश्वास बढ़ता है, जब वह अपने शिशु का खास खयाल रखती है। खास बात KMC की ये है कि इसे मा के अलावा कोई और भी कर सकता है, जैसे पिता या कोई बड़ा बुजुर्ग भी। अब हम KMC करने वाले के ध्यान में रखने वाली बाते करेंगे। KMC करने वाला तंदुरुस्ट और हरिष्ट पुष्ट होना चाहिए। उसे खुद की साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि हाद धोना, रोज नहाना, नाखुन कटे होना, बाल बंधे होना और साफ कपड़े पहनना। उसे जेवर, घड़ी या धागे नहीं पहनने चाहिए, क्योंकि इन सब चीजों से खुद की स्वच्छता में कमी रह सकती है और इनसे शिशु को चोट भी लग सकती है। अब हम बात करेंगे कि KMC करने वाले को किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए। कपड़े ऐसे हों जो सामने से खुल पाएं और हलके हों। कंगारू थैले या फिर बाइंडर बाजार से भी खरीच सकते हैं। अगर केमसी लंबे समय तक करना हो तो ये फायदेमंद होते हैं, इनके अलावा केमसी करने वाला एक मुलायम साफ सूती कपड़ा भी इस्तिमाल कर सकता है, जबकि केमसी के दौरान शिशु को एक टोपी और लंगोट पहनानी चाहिए, अगर शिशु का मल या पिशाप निकल जाता है, तो शिशु को अच्छे से साफ करके सुखाएं, अगला हम सिखेंगे कंगारू केर करने का पूरा तरीका, पहले मा को एकदम सीधा खड़ा होना चाहिए, फिर या तो स्वास्त सेविका को या फिर परिवार के सदसे को ये करना चाहिए, शिशु के नितंब और सर को सहारा दे कर उसे मा के नंगे स्तनों के बीच में सीधा रखें, फिर शिशु का सर एक तरफ को घुमाएं, ध्यान दें कि उसका सर हलके से पीछे की तरफ जुका हो, इस थिति से उसकी नाक सांस लेने के लिए खुली रहेगी, और वो मा की आंखों को देख पाएगा, के स्तनों पर ही रखें, और टांगे मा के स्तनों के नीचे, शिशु का पेट मा के सीने पर होना चाहिए, कपड़े से लपेटने से पहले, अगर मौसम ठंडा हो, तो उसे कम्बल में लपेटें, इस से मा और शिशु दोनों गरम रहेंगे, फिर एक कपड़े से शिशु और मा के सीने और उसके पेट को लपेटें। लपेटे हुए ये ध्यान दें कि कपड़े का बीच का भाग शिशु पर है और उसके दोनों सिरे मा के बगलों में से निकल कर उसकी पीट के पीछे बंध पाएं। उसके बाद फिर से कपड़े के दोनों सिरे सामने लाएं और एक गांट बान लें शिशु के नितंब के बिलकुल नीचे। इससे शिशु को आराम मिलेगा और सहारा भी। और वो फिसलेगा भी नहीं। याद रखें, जब मा आराम से केमसी करने लगे तो उसे खुद से कपड़ा लपेटना सीखना चाहिए। केमसी करने के लिए खुद से कपड़ा लपेटने की तक्नीक इसी श्रिंकला के एक अन्य टुटोरियल में बताया जाएगा। उससे मा का आत्मविश्वास बढ़ेगा और वो खुद से केमसी का कपड़ा लपेट पाएगी। अगर कपड़े से मा को तकलीव हो तो वह खिचने वाला कपड़ा इस्तिमाल कर सकती है। इसे असानी से और आराम से इस्तिमाल कर सकते हैं। खिचने वाला कपड़ा इस्तिमाल करते हुए उसके किनारे शिशु के कान के ऊपर तक लाएं ताकि उसके सर को सहारा मिले। फिर उसके सर को हलका सा घुमाईए ताकि वो आराम से सांस ले सके और अपनी मा को देख पाए जैसा की पहले बताया गया है। लपेटने वाला कपड़ा या खिचने वाला कपड़ा ना जादा तंग और ना जादा धिला होना चाहिए। उनसे शिशु को सांस लेने में आसानी होनी चाहिए। ध्यान रखें की केमसी करते हुए मा ये सब कर पाए। चलना, खड़ा होना, बैटना और अलग-अलग काम कर पाना। अगर मा आराम से हो तो वो कमसी करते हुए पूरी तरह लेटकर या फिर तकिया रखकर टेक लगाकर सोब भी सकती है। अब हम बात करेंगे केमसी के दौरान स्तनपान कराने की। स्तनपान कराने के लिए मा लपेटे हुए कपड़े को धीला करके शिशु को सही सिती में रखकर दूद पिला सकती है या फिर खुद अपने हाथ से दूद निकाल कर शिशु को कप या चम्मच से पिला सकती है याद रखें हर रोज शिशु का वजन 25 से 30 ग्राम बढ़ना चाहिए शिशु का महीने में करीब 900 से 1000 ग्राम वजन बढ़ना चाहिए इसलिए मा या स्वास्पसेविका को नियमित जांच के दौरान शिशु के वजन पर निगरानी रखनी चाहिए अगर शिशु का जरूरत के मुताबिक वजन ना बढ़े तो स्वास्पसेविका को मा के स्तनपान कराने की तकनीक को देखना चाहिए या फिर देखना चाहिए शिशु कितनी बार पिशाप करता है और मा को मूँ की पकड़ की पूरी तकनीक समझानी चाहिए मूह की पकड की सही तकनिक इसी श्रिंखला के एक आन्य टुटोरियल में बताया गया है। अब हम सीखेंगे शिशु को लपेटे हुए कपड़े में से कैसे निकालें। पहले मा को एकदम सीधे बैटना चाहिए। फिर गांट को एक हाथ से खोलना चाहिए। और लपेटे हुए कपड़े के बाहर से शिशु के नितम को सहारा देना चाहिए। उसके बाद जिस हाथ से पहले गांट खोली थी, उसी हाथ से लपेटे हुए कपड़े को, फिर शिशु के नितंब को सहारा देने वाले हाथ को कपड़े के नीचे से हटाएं। दूसरे हाथ से कपड़े के बाहर से शिशु के नितम को सहारा दें। फिर लपेटे हुए कपड़े में से शिशु को निकाल लें। अब याद से शिशु का सर इस तरह पकड़ें की अंगूठा एक कान के पीछे और उंगलियां दूसरे कान के पीछे हों। केमसी करते हुए मा को डॉक्टर या स्वास्त से विकाकी तुरंट सला लेनी चाहिए अगर शिशु सतर्क और चुस्ट ना हो। या फिर जल्दी-जल्दी सांस ले रहा हो या फिर बहुत धीरे-धीरे या शिशु के होंट और जीब नीले पड़ गए हों। या फिर उसके पैर ठंडे हों। कंगारू मदर के एर पर यह टुटॉरियल यहीं समापत होता है। IIT Bombay से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। टोपी के साथ कंगारू बैक बनाने के स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है। इस टुटॉरियल में हम सीखेंगे कंगारू बैक के फायदे और टोपी के साथ इसे बनाने का तरीका। चलिए शुरू करते हैं। कंगारू बैक कंगारू मदर केर या फिर के एमसी देने के लिए इस्तिमाल होता है। इसके बारे में इसी श्रिंक्ला के एक अन्य टुटॉरियल में समझाया गया है। कंगारू बैक से मा के लिए के एमसी आसान हो जाता है। माएं प्राकृतिक तरीके से शिशु के शरीर का तापमान बरकरार रख सकती हैं। ऐसा मा के स्तनों के बीच के रक्त संचार के बदलाव से हो पाता है। और ये बदलाव मा और शिशु के त्वचा से त्वचा के संपर्क से होता है। त्वचा से त्वचा का संपर्क आसानी से लंबे समय तक कंगारू बैग से किया जा सकता है। इस बैग की वज़े से मा के हाथ खाली रह सकते हैं। और शिशु का शरीर आसानी से मा के सीने पर संभाला जा सकता है। इससे मा को कमर का दर्द नहीं होता, कंगारू बैग हमेशा टोपी के साथ बनता है नवजात के सर से गर्माईश निकलती है टोपी नवजात के सर को ढख कर शरीर की गर्माईश बनाए रखती है ये जरूरी है कि मा के लिए दो कंगारू बैग बनाए जाएं जब पहला धो कर सुखाया जाए तो दूसरा इस्तेमाल किया जा सकता है दो बैग बनाने के लिए चाहिए डेड़ मीटर मुलायम फ्लैनल कपड़ा कैंची सिलाई मशीन चौक या पैन और इंच टेप नवजात के लिए बहतर होता है मुलायम फ्लैनल कपड़ा ये उनकी नाजुक त्वचा पर चुबता नहीं है बाजार में ये अलग रंगों में और डिजाइन में मिलता है सबसे पहले कपड़े को एक बैग बनाने के लिए काटें पहले फ्लैनल कपड़े को खोल ले और मेज पर लंबाई में रखे जिस तरफ छपाई की गई हो वो नहीं दिखना चाहिए और जिस तरफ कुछ ना छपा हो वो दिखना चाहिए टेप से 60 संटिमीटर बैग की लंबाई के लिए ना पले चौक या पैन से निशान लगाए चौड़ाई के लिए 30 संटिमीटर ना पले चौक या पैन से फिर निशान लगाए कैंची से निशान लगाई हुई लाइन को काटे अब 60 संटिमीटर बै 30 संटिमीटर का कपड़ा कट कर तयार है अब पैर डालने वाली थैली के लिए कपड़ा काटे कपड़े के निशले किनारे के 1 संटिमीटर को आढ़ा मोडे ये सिलाई के लिए चाहिए होगा फिर कपड़े को 15 संटिमीटर आढ़ा मोडे पैर डालने के थैली की लंबाई के लिए मोरने के बाद 15 cm ना पें अगला पैरों के थैली की मोरी खोलने के लिए कपड़ा काटें 15 cm की थैली के मोर को खोले बिना कपड़े को लंबाई में आधा मोरें मोरने के बाद जिस तरफ कुछ ना छपा हो वो बाहर होना चाहिए 15 cm के थैली के मोर के उपरी हिस्से से 8 cm की लंबाई ना पें कपड़ा जिस तरफ से खुला है उधर निशान लगाएं कपड़ा जिस तरफ से मोरा हो वहाँ पर निचली तरफ चोड़ाई में 8 cm ना पें चौक या पैन से निशान लगाएं अब दोनों निशान वकर के रूप में जोड लें फिर कैंची से कपड़े को वकर के निशान पर काटें अब लंबाई में मुड़े हुए कपड़े को खोल लें और जिस तरफ छपाई हो उस तरफ को बाहर रखें और लंबाई में आधा मोड़ें पर आड़ी तरफ से थैली को ना खोलें कपड़े की चारों तहों को ठीक से वकर में पकड़ें और फालतु कपड़े को काट दें ताकि शिशु के पैर थैली में से अच्छे से जा पाएं अब कंगारू बैग के थैली बनाने की कटिंग का काम खतम हुआ इसे अलग रख दें अब बेल्ट के लिए कपड़ा काटेंगे कंगारू बैग में तीन बेल्ट होते हैं एक मा की गर्दन के आसपास लगती है बाकी दो उसकी कमर पर बंधते हैं बचे हुए फ्लैनल कपड़े से बेल्ट बनाएंगे बेल्ट की लंबाई के लिए असी सेंटिमीटर नाप कर निशान लगाएं चोड़ाई के लिए छे सेंटिमीटर नाप कर निशान लगाएं ऐसे तीन बेल्टों का कपड़ा काटें फिर अलग रख दें अब टोपी के लिए कपड़ा काटे बचे हुए फ्लैनल कपड़े में से टोपी की लंबाई के लिए 30 सेंटिमीटर नापे चौक या पैन से निशान लगाए टोपी के चोड़ाई के लिए 15 सेंटिमीटर नापकर निशान लगाए फिर लगाए हुए निशान पर कैंची से कपड़े को काट लें अब हमारे पास 30 सेंटिमीटर बाई 15 सेंटिमीटर का टोपी का कपड़ा तैयार है अब सीखेंगे टोपी को सीलना टोपी के कपड़े को आढ़ा रख कर बीच में मोडे मोडने के बाद जिस सरफ कुछ ना छपा हो वो बाहरी क तरफ होना चाहिए कपड़े की दोनों तहों को मोडे गए दोनों किनारों पर सील ले कपड़े के बाकी के दो किनारों को भी सील ले अब टोपी को बैक के साथ सील सकते हैं इसे एक तरफ रख दे अगला है तीनों बेल्टों को बैक के साथ सीलना पहले बैल्टों को दाई तरफ से लंबाई में डेड सेंटिमीटर मोडे फिर बाई तरफ से डेड सेंटिमीटर मोडे बैल्टों को मोडने के बाद जिस तरफ छपाई हो वो दिखनी चाहिए अब बैल्टों को लंबाई में बीच में से मोडे पर आधे से ज़रा कम इस मोड में पहले के दो दाई और बाई मोड छिप जाने चाहिए तीन बार मोडने से बैल्टे मस्बूत हो जाएंगी शिशु का वजन उठाने के लिए अब तीसरे मोड पर सीधी सिलाई लगाएं और मस्बूती के लिए तीन बार आगे पीछे सिलें बैल्टे अब तैयार हैं इन्हें अलग रख दे अब बैक की थैली सिलेंगे देखिए ये वो कपड़ा है जो हमने थैली के लिए काटा था इस कपड़े को दाई और बाई ओर से आधे चांद के आकार में सिलें फिर थैली के उपरी आढ़े किनारे को सिलें पर सिलने से पहले दो बार मोड लें दूसरा मोड पहले वाले से बड़ा होना चाहिए अब थैली तैयार है अगला है बेल्टों को थैली के साथ सीलना थैली को आढ़ा मोड जिस तरफ छपाई की गई हो वो बाहर होनी चाहिए बेल्ट को थैली के उपरी तरफ और निचले कपड़े के बीच में रखें किनारे से आधा इंच छोड़ कर तीनों तहों को इकठे सिलें तीन बार आगे पीछे सिलें ताकि बेल्ट अच्छे से जोड़ी जाएं उसी तरह दूसरी बेल्ट थैली के उपरी कोने पर सिलें इस चित्र में थैली तैयार है और बेल्ट उससे जुड़ी है अब टोपी और तीसरी बेल्ट को बैग से जोड़ेंगे थैली के उपर के बचे हुए कपड़े को दोनों तरफ सिलें पर कपड़े को पूरी लंबाई में ना सिलें आखरी सिरे से करीब आधा इंच छोड़ दे बेल्ट के एक सिरे को कपड़े की जिस तरफ छपाई हो वहाँ उपरी ओर रखें बेल्ट के उसी सिरे पर टोपी का एक कोना रखें ठीक से कपड़े के तीनों तहों को इकठा पकड़ें तहों के उपरी ओर को कस कर मोड़े फिर दो से तीन बार सील ले अब कपड़े के आढ़े किनारे पर टोपी को सील दे हो सकता है कि टोपी की चोड़ाई कपड़े की चोड़ाई से जादा हो अगर ऐसा हो तो एक छोटी सी प्लीट टोपी के कपड़े में बनाए सीलते हुए प्लीट को दबा कर पकड़ें ताकि कपड़े और टोपी की तहें इकठी हूँ अब बेल्ट का दूसरा सिरा कपड़े के दूसरे सिरे पर रखें टोपी का दूसरा कोना बेल्ट के उपर रखें ठीक से तीनों तहों को पकड़ें इन तहुं को उपरी तरफ से कस कर मोड लें फिर दो से तीन बार इकठे सी लें कपड़े की लंबाई के किनारे को अगर पहले ना सीला हो तो अब सील लें और फाल्तु धागों को काट दें टोपी के साथ कंगारू बैग बन कर तयार है इसी के साथ ये टुटोरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं बैला टोनी आपसे विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद झाश मैं जब भी चुबा लेगने के लिए बीदा से विता है हमसे कि बाद अहीं से जुटोरियल यहीं बादे पहते है